हेलो फ्रेंड्स, वेलकाम बेक टो आर चैनेल इन टूडेस वीडियो आई वान टू टेल यू हाउ टू सॉल्व आटो रिस्टार्ट प्रोब्लेम इस डिबाइस में आटो रिस्टार्ट और सैमसंग लोगो स्टाक प्रोब्लेम ठीक कैसे करें मेरे जो समसंग डिबाइस है, ये हर दिन एक से दो बार टोईरी रिस्टार्ट होता है और कभी-कभी रिस्टार्ट के दो रण समसंग लोगों पर आटक जाता है आप जड़ा सोचिए, किसी के साथ आप फोन पर बात कर रहे हैं या कोई गेम खेल रहा है या कोई काम कर रहा है अगर उस वक्त phone restart होता है तो कैसे लगेगा दोस्तो आज की इस वीडियो में इस problem को ठीक काने का मेरा जो experience रहा है वो मैं आपके साथ share करूंगा वीडियो में कुछ important step दिखाऊंगा अगर आप सही से follow करेंगे तो आपको भी problem solve बोजाएगा नमबर वान force restart कभी कभी सब्ट्रेक क्रेस होने के करण auto restart या लोगों पर अटक जाने का प्रोब्लम हो सकते हैं इस हलत में phone को नॉर्मल तरीके से restart करना पॉसिबल नहीं होगा इसलिए force restart करना पड़ेगा अब साइड में power button and follow minus button को एक साथ दबाए रखना है अगर डिस्प्ले के उपर समसंग की लोगो आएगा तब छोड देना उसके बाद device अपने आप restart हो जाएगा दोस्तों अगर आपका device इस तरीके से on हो गया तो second step follow कीजिए तैकि ये दूबारा auto restart ना हो सके है अगर आप इस features को बंद करना चाहते हैं तो phone की settings open करें settings open करने के बाद scroll करते हुए नीचे की ओर जाएए इसके बाद device के आया फिर से नीचे की ओर जाके auto optimization पे क्लिक करें दोस्तों यहां पे एक option देखने को मिलेगा auto restart अगर ये on किया हुआ है तो उसे बंद कर दीजिए इससे अपका device auto restart होना बंद हो जाएगा इसके अलबा आप अपने device की internet storage कम से कम 20-25% खाली रखिए अगर कोई फालत की आप install किया हुआ है तो उसे uninstall कर सकते हैं गेम कहलते समाए या किसी काम करते समाए अगर phone ज्यादा गरम हो जाए तो कुछ समाई के लिए phone को side में रख दीजिए इससे device की performance बहतर होगा पर feature में ऐसा कोई problem नहीं आएगा नमबर 3 software update दोस्तों आप यह दोनों process apply कर लिया है अगर इससे अपका problem solve हो जाते है तो ठीक है अगर नहीं हुआ है तो जान ले कि आपके phone की hardware में serious कोई problem हुआ है हम लोगों ने कहीं पर notice कि आए कि इस तर डेमेज हो जाते हैं अगर आपके साथ ऐसा हुआ है तो मुझे comment करके बताइए दोस्तों इसका cable एक ही free solution है hard reset अब अपना phone को एक बर hard reset करके देख सकते हैं hard reset करने से अपके phone में जितने साड़े important data वागरा होगा जैसे कि photo, video, apps जो भी है सब कुछ delete हो जाएगा तो सबसे प फिर Samsung का require remote activate हो जाएगा Samsung require remote में कुछ इस तरह के interface देखने को मिलेगा इसी interface में अमरे mobile का task किन बिल्कुल काम नहीं करेगा कोई भी settings access करने के लिए power button और volume key का इस्तेमाल करना होगा यहां पे reboot system now select है अब phone को format करने के लिए volume down बटन को प्रेस करके wipe data और factory reset में जाना है next एक power button दबाए wipe all user data मतलब screen lock के साथ साथ पूरा phone format होने जा रहा है इसके बाद एक बार volume down बटन को प्रेस कीजिए फिर power button दबाए कुछ इस सेकंड में phone का साड़े एटा डिलीट हो जाएगा data format होने कभी कभी 10 से 20 मितर लग सकते मेरा phone में मोरी पूरा खाली था इसलिए बाद जल्दी हो गिया है यह रिबूर्ट सिस्टेम ना option selected है तो अब एक बार power रूंदा भाए फिर आपका device automatic चाले हो जाएगा mobile चाले होने में थोरा सामाई लगता है तो आप टिंसन ना करें दोस्तो जैसे कि आप देख सकते हैं यहां पर हमारा device स्टार्ट हो गिया है नमबर 4 service center दोस्तो हार्ट डिसेट करके 90% लोग का problem ठीक हो गिया था अगर आपके किस्मत वाके ही खराब है तो आपके लिए last option service center है अपके device में मादर बोड डेमज हो चुका है क्रिप्या इसके बाद नियरेस्ट को इस Samsung service center या mobile repair दुकन पर लेके जाए और एक चीज कर सकते हैं अ